डियर लर्नर्स, आप लोग का स्वागत है आपके ही अपने चैनल LiteraturewithSagar में। और आज हम लोग डिस्कस करेंगे monica ali की फेमस नॉवेल brick lane के बारे में। तो चलिए बिना समय गवाए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जो brick lane है ये 2003 में पब्लिश हुई थी और इसके लिए monica ali को एक बार पुरस्कार भी मिला था, उसका नाम है मैन बुकर प्राइज। इस कहानी की प्रोटोगनिस्ट है नाजनीन और पूरी नॉवेल उसी के इर्द गिर्द घूमती है। इस कहानी की शुरुआत होती है बांग्लादेश के एक छोटे से गांव गौरीपुर से। हाल ही में नाजनीन पैदा हुई है और उसकी माँ का नाम है रूपबन। और जब नाजनीन पैदा होती है तो अगल-बगल के सभी लोगों को और उसकी माँ को भी लगता है कि वो मरी हुई पैदा हुई है, क्योंकि वो रोती नहीं है, हाथ पांव नहीं चलाती है। तो उसकी माँ उसे अस्पताल ले जाने के बजाय उसे भगवान पर छोड़ देती है कि मतलब गरीब थी तो इसलिए अस्पताल लेके नहीं गई। तो पाँच सात दिन बाद पता चलता है कि नाजनीन फिर सही हो जाती है। और नाजनीन के पिता का नाम है हामिद और उसकी एक बहन भी है छोटी, जिसका नाम है हसीना। हसीना 16 साल की उम्र में एक मलिक नाम के लड़के से घर छोड़कर भाग जाती है और उससे शादी कर लेती है, जिसके पश्चात उसका पिता हामिद बहुत नाराज होता है और गांव के किनारे 16 दिनों तक रखवारी करता है। वो सोचता है कि जब भी वह आएगी, कौन आएगा, हसीना, तो ये इसका उसका सर तलवार से काट देगा। लेकिन हसीना वापस नहीं आती है। और इसी बीच पता चलता है कि जो इसकी मम्मी है रूपबन, वो भाले के ऊपर गिर गई है, जिसके कारण उसकी मौत हो गई है। उसके बाद उसका पिता हामिद बहुत दुखित होता है और फिर वो नाजनीन की शादी 18 साल की उम्र में करवा देता है एक चानू नाम के आदमी से, जिसकी उम्र 40 साल है। और उसके बाद जो चानू है अपनी पत्नी नाजनीन को लेकर लंदन चला जाता है और लंदन का एक गरीब शहर है टावर हेमलेट, वहाँ पे शिफ्ट हो जाते हैं दोनों और रहने लगते हैं। कौन? नाजनीन और चानू। ये जो टावर हेमलेट है ये एक छोटा सा लंदन का गरीब शहर है जहाँ बांग्लादेशी प्रवासी रहते हैं। नाजनीन को वहाँ कोई कार्य नहीं करना पड़ता है। शुरू शुरू में केवल वह खाना पकाती है। तो उससे कभी-कभी मिलने एक महिला आया करती है जिसके हाथ पर टैटू बना हुआ होता है। उसका काम केवल होता है कि वो दिन भर बियर पीती है, रिंग करती है और उसके बोतल घर से बाहर फेंकती है।
और कभी-कभी एक बूढ़ी महिला भी इससे मिलने आती है, किससे? नाजनीन से। उसका नाम है मिस इस्लाम। और जो मिसेज इस्लाम है वो अपनी बस्ती पर पूरा हक जमाती हैं, जैसे सभी लोग उनको आइडियल के रूप में समझते हैं। फिर हसीना नाजनीन की छोटी बहन जो मलिक के साथ भाग गई थी, वो हसीना पत्र लिखती है नाजनीन को, अपने पति मलिक के बारे में बताती है कि वह उसे बहुत पीटा करता था, जिसके कारण वह मलिक को छोड़कर भाग गई। अब वह एक फैक्ट्री में काम करती है, सिलाई का काम करती है और वह मिस्टर चौधरी के संरक्षण में रहती है। वह बताती है कि चौधरी पर उसने इसलिए विश्वास नहीं कर लिया उसी तरह, वह चौधरी के साथ इसलिए रहती है कि चौधरी है वो हसीना को पुत्री समान मानता है, पुत्री कह के बुलाता है, इसलिए वह उसी के साथ रहती है। तो यह पत्र पढ़कर नाजनीन सोचती है कि उसका पति चानू बहुत ही अच्छा है, भले ही बूढ़ा है लेकिन उसे कभी पीटता नहीं है, कभी किसी भी चीज़ की कमी नहीं होने देता है। लेकिन इतना कुछ जानने के बाद भी नाजनीन अभी भी चानू से प्यार नहीं करती है। और नाजनीन और चानू के यहाँ एक फैमिली डॉक्टर होते हैं जो कि डॉक्टर आज़ाद नाम होता है, जो कि कभी-कभी डिनर के लिए इन्हीं के यहाँ आते हैं। फिर शादी के कुछ वर्षों बाद इन दोनों के यहाँ एक बेटा जन्म लेता है, नाजनीन का और चानू का, जिसका नाम रकीब होता है। और रकीब धीरे-धीरे बीमार होने लगता है और एक साल बाद रकीब की मृत्यु हो जाती है। फिर हसीना नाजनीन को पत्र लिखती है कि तीन साथी सिलाई करते हैं उसके साथ, जिसमें अब्दुल से उसकी दोस्ती हो गई है। लेकिन फिर किसी ने अफवाह उड़ा दिया कि हसीना का अब्दुल और मिस्टर चौधरी के साथ अफेयर है। तो हसीना को वहाँ से फैक्ट्री में से जहाँ सिलाई करती है वहाँ से बाहर निकाल दिया जाता है। और चौधरी को जब पता चलता है कि अब्दुल के साथ इसका संबंध है तो चौधरी हसीना का बलात्कार कर देते हैं। फिर लिखती है कि वह शर्म और निराशा से बहुत ऊपर उठ चुकी है, अब उसका उससे कोई लेना देना नहीं है। फिर वो लिखती है कि अहमद नाम का एक आदमी उसे प्रपोज करता है, जो कि जुगता फैक्ट्री में नाइट ड्यूटी करता है, जिसका पद है सुपरवाइजर। पहले तो वो उसे हसीना मना करती है, लेकिन बाद में भी राजी हो जाती है। फिर दोनों आपस में अहमद और हसीना शादी कर लेते हैं, लेकिन शादी के कुछ वर्षों बाद अहमद भी उसे छोड़ देता है।
फिर हसीना लिखती है कि अब वह तब तक नाजनीन को पत्र नहीं भेजेगी जब तक कि उसका स्थिर पता ना हो जाए, मतलब पता अस्थाई ना हो जाए। फिर नाजनीन की बेटी पैदा होती है सहाना, और उसके कुछ वर्षों बाद एक बेटी पैदा होती है जिसका नाम है बीबी। जो सहाना है वह अपने माँ बाप के अवहेलना करती है, बंगाली कल्चर में विश्वास नहीं करती है, और जो छोटी बेटी बीबी है वो सबको खुश रखने का प्रयास करती है, इन दोनों की बात मानती है। नाजनीन अपने पति चानू से कहती है कि वे घर पर रहकर बोर हो जाती है क्योंकि कोई काम नहीं होता है, तो चानू उसके लिए सिलाई मशीन खरीद कर लाता है और चानू कपड़े भी लाता है और कस्टमर भी लाता है। नाजनीन सिलाई करती है और पैसे कमाने लगती है। तो फिर चानू ने जो अपनी नौकरी छोड़ दी थी, आपको बता दें कि चानू एक सिविल सर्वेंट का काम करता था, लेकिन जब उसका बेटा रकीब मर गया तो उसने त्यागपत्र दे दिया था। तो फिर अब चानू एक कैब ड्राइवर का काम करने लगता है और ये जो सिलाई मशीन का काम होता है ये नाजनीन करती है, लेकिन एक लड़के को रखता है करीम को, जो कि करीम कपड़ा लाता है सिलाई के लिए और कस्टमर भी लाता है। तो इसी बीच नाजनीन और करीम दोनों एक दूसरे के करीब होने लगते हैं और नाजनीन को करीम से प्यार हो जाता है। फिर नाजनीन और करीम दोनों एक साथ सोने लगते हैं। फिर हसीना नाजनीन को पत्र लिखती है कि अब वह बहुत खुश है क्योंकि जेम्स और लवली के यहाँ उसे काम मिल गया है और उसका काम है घर की सफाई करना और बच्चों की देखभाल करना। अब कहानी लंदन की तरफ चलती है, जहां नाजनीन बहुत परेशान है, जिसके कई वजह हैं। पहली वजह कि चानू और अब उसकी बेटी सहाना हमेशा आपस में एक दूसरे के साथ लड़ते रहते हैं और नाजनीन को इस बात का भी दुख है कि उसका करीम के साथ संबंध है, अफेयर है। नाजनीन एक दिन अपने बेटियों की कपड़े धो रही होती है तो वो गिर जाती है और उसको बहुत चोट आती है और कई दिनों तक बिस्तर पर पड़ी रहती है। उसके बाद ठीक होती है तो फिर कार्य करना स्टार्ट कर देती है। करीम जो नाजनीन के घर डेली आता था वो अब नहीं आ रहा था। कुछ दिनों बाद वो आता है और नाजनीन से बताता है कि वो इसलिए नहीं आ रहा था क्योंकि वो किसी काम से बाहर गया हुआ था।
फिर नाजनीन करीम से पूछती है कि तुम बताओ ऐसा मुझमें क्या दिखता है? तो वो बताता है कि तुम एक गांव की सीधी लड़की हो। तो नाजनीन को याद आता है कि ठीक यही बात चानू ने भी उससे एक दिन कही थी। नाजनीन करीम से बताती है कि चानू बांग्लादेश जा रहा है तो करीम कहता है उसको जाने दो और उस पर उल्टा जब चला जाएगा तो तलाक का केस दर्ज कर देना। और जो नाजनीन है वह अपनी बहन हसीना को हर महीने पैसे भेजा करती है चानू के चुपके चुपके। नाजनीन को पता चलता है कि जो चानू है वो मिस इस्लाम से पैसे ले रहा है और मिस इस्लाम है वो बहुत करप्ट लेडी है, जिसे कि बात में स्टार्टिंग में बहुत ही सही बताया गया था। वो ब्याज पे पैसे देती है और दो गुना तीन गुना पैसे ब्याज पे वसूली करती है अपने लड़कों को भेज के। चानू एक दिन करीम के घर जाता है तो उसे करीम और नाजनीन के अफेयर के बारे में सब कुछ पता चल जाता है। वहाँ पे दो ग्रुप होते हैं, बंगाल टाइगर्स और लायन हार्ट। ये दोनों आपस में लड़ते हैं क्योंकि इनका मकसद होता है कि ये टावर हेमलेट पे अपना कब्जा जमा लें। चानू डॉक्टर आज़ाद से मदद लेकर प्लेन की चार टिकट लेता है बांग्लादेश जाने के लिए और नाजनीन को बताता है कि अब हम बांग्लादेश जा रहे हैं। हसीना फिर नाजनीन को पत्र लिखती है कि उसकी माँ रूपबन की जो मृत्यु हुई थी वो भाले पर गिरने से नहीं हुई थी, उसकी माँ रूपबन ने सुसाइड कर लिया था क्योंकि उसके पिता हामिद का कई औरतों के साथ मैरिटल एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा था, जिसके कारण उबकर रूपबन ने सुसाइड कर ली थी। जिसको सुनने के बाद नाजनीन यह डिसाइड करती है कि वह भी अपना सब कुछ सुधार कर लेगी, जो करीम से अफेयर है उसे ख़त्म कर लेगी। तभी मिस इस्लाम अपने बेटों के साथ इससे ब्याज के पैसे वसूल करने आती है तो नाजनीन उसे पैसा देने से मना कर देती है और साथ ही बताती है कि मैंने आपका पैसा तो दे ही दिया और ब्याज का 300 पाउंड भी अधिक दे दिया, अब मैं आपको इससे अधिक पैसा नहीं दूंगी, नहीं दे पाऊंगी। फिर नाजनीन और करीम एक दूसरे से एक ट्रेन पे मिलते हैं और दोनों आपसी सहमति से अपने अफेयर को ख़त्म कर देते हैं। नाजनीन बताती है कि यह पाप है, इसलिए वो पाप नहीं कर सकती, तो इसलिए दोनों अफेयर ख़त्म कर देते हैं। फिर चानू अकेला बांग्लादेश चला जाता है क्योंकि सब तैयार तो होते हैं जाने के लिए, लेकिन उसकी बड़ी बेटी सहाना भाग जाती है, जिसके कारण नाजनीन बांग्लादेश जाने से मना कर देती है।
फिर नाजनीन सहाना को ढूँढने जाती है तो सहाना उसे मिल जाती है। सहाना छुपी होती है जहाँ पे दो ग्रुप बंगाल टाइगर्स और लायन हर्ट लड़ रहे थे वहीं पे। चानू बांग्लादेश से हसीना को हर एक महीने फ़ोन करता रहता है, लेटर लिखता रहता है कि मेरा काम ऐसा चल रहा है, वैसा चल रहा है। फिर वो बताता है कि जो नाजनीन की छोटी बहन हसीना है वो फिर एक जैद नाम के आदमी के साथ भाग गई। नाजनीन और रजिया का सिलाई मशीन वाला काम बढ़िया चलने लगता है। दोनों की आर्थिक स्थिति में परिवर्तन आने लगता है। नाजनीन और रजिया का सिलाई मशीन वाला काम बढ़िया चलने लगता है और फिर नावेल का अंतिम दृश्य आता है और एक दिन नाजनीन को उसकी दोनों बेटी और रजिया आइस स्केटिंग पर ले जाते हैं बिना बताए और इसकी आँखों पर पट्टी बांधे रहते हैं और सीधे वहीं पे खोलते हैं जहां आइस स्केटिंग हो रही होती है। तो नाजनीन बहुत खुश होती है, लेकिन जब आँखें खोलती है तो बर्फ जाने से डरती है। वो कहती है कि साड़ी पहन के वो बर्फ पे नहीं चल सकती। तो उसकी दोनों बेटी है बताती हैं कि इट इज़ लंदन, मतलब यहाँ लंदन है, यहाँ आप कुछ भी कर सकती हो। तो यहीं पे नावेल का एंड होता है। धन्यवाद।